Welcome to study go with ZEENAT. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे freedom of trade, commerce and intercourse से रिलेटेड प्रोविज़न। मेन फोकस हमारा Article 301 पर रहेगा और Article 301 का Article 19(1)(g) के साथ हम कंपैरिजन भी करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें ट्रेड की, तो जैसा कि जो ट्रेड है वो हर एक कंट्री और स्टेट का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट होता है, क्योंकि कोई भी कंट्री और कोई भी स्टेट सारी ज़रूरतों की चीज़ों को खुद से प्रोड्यूस नहीं कर सकती है। और इसके अलावा कुछ और भी रीज़न होते हैं, जैसे कि प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो किसी स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल रीजन में ही प्रोड्यूस किए जा सकते हैं, जैसे कि कुछ फ्रूट्स होते हैं लाइक सेब हो गया, संतरा, माल्टा वगैरह। ये जो फ्रूट्स हैं ये सिर्फ पहाड़ों में ही क्या किए जा सकते हैं, प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। तो जो मैदानी इलाके वाले स्टेट हैं उनको अगर इन प्रोड्यूस की ज़रूरत पड़ेगी तो फिर उसके लिए क्या किया जाएगा, उसके लिए किया जाएगा ट्रेड। तो जैसे कि जो ट्रेड है वो किसी भी कंट्री के इकोनॉमिक ग्रोथ का बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट होता है, तो इसलिए जो ट्रेड है उसको रेगुलेट करने के लिए, गवर्न करने के लिए, मैनेज करने के लिए, फैसिलिटेट करने के लिए रेगुलेशन, रूल्स वगैरह की भी आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि अगर रूल्स और रेगुलेशन नहीं होंगे तो कोई भी मनमाने तरीके से ट्रेड वगैरह करेगा। तो इसीलिए हमारे इंडियन constitution में पार्ट 13 में Article 301 से लेकर 307 तक दिए गए हैं, जिससे कि जो freedom of trade, commerce and intercourse वगैरह है इससे डील किया जा सके। सबसे पहले जो हमारा Article 301 है ये जनरल प्रिंसिपल दे रहा है ट्रेड, Commerce and Intercourse के बारे में। Article 302 से लेकर Article 305 में कुछ रेस्ट्रिक्शंस वगैरह दिए गए हैं जो कि freedom of trade, commerce and intercourse के ऊपर लगाए जाते हैं। Article 306 रिपील्ड है और Article 307 उस अथॉरिटी के अपॉइंटमेंट के बारे में बात करता है जो कि Article 301 से लेकर 304 तक में दिए गए पर्पसेस को अचीव करने के लिए अपॉइंट की जाती है। तो ये जो प्रोविजंस हैं ये हमारे इंडियन constitution में ऑस्ट्रेलियन constitution से अडॉप्ट किए गए हैं। इसके अलावा जो ट्रेड एंड Commerce है जो कि फॉरेन कंट्रीज़ के साथ किया जाता है, ये हमारी इंडियन constitution के तहत यूनियन लिस्ट का सब्जेक्ट है और जो inter state trade and commerce होता है ये भी यूनियन लिस्ट का सब्जेक्ट है। इसके अलावा अगर हम बात करें विद इन स्टेट जो ट्रेड किया जाता है, ये किस लिस्ट का सब्जेक्ट है, ये स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है under the entry 26 of the state list. But जब स्टेट लिस्ट के इस सब्जेक्ट के तहत स्टेट अपनी पावर को एक्सरसाइज करते हुए लेजिस्लेशन वगैरह बनाएगी। तो जो कंकरेंट लिस्ट में एंट्री नंबर 33 दे रखी है, जहाँ पर ट्रेड एंड कॉमर्स को बनाया गया है कंकरेंट लिस्ट का पार्ट, उसके सब्जेक्ट में रहते हुए ही क्या करेगी स्टेट, अपनी पावर को एक्सरसाइज करेगी। अब अगर हम बात करें कि इन प्रोविजंस का क्या ऑब्जेक्टिव है जिसकी वजह से इन्हें हमारे इंडियन constitution में इनकॉर्पोरेट किया गया है, ऑब्जेक्टिव यही है कि इंडिया में ट्रेड एंड कॉमर्स का जो फ्री फ्लो है उसको इनकरेज किया जा सके, ट्रेड कॉमर्स एंड इंटरकोर्स की स्टेबिलिटी, पब्लिक यूटिलिटी मेंटेन की जा सके, हमारे देश का जो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन है, जो इकोनॉमिक यूनिटी है उसको मेंटेन किया जा सके और जो इकोनॉमिक बैलेंस है उसको प्रमोट किया जा सके, फेयर ट्रेड किया जा सके और जितना पॉसिबल हो सके उतना डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के बीच में बैरियर्स को रिड्यूस किया जा सके, जिससे कि जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के कंट्री के अंदर मेंबर्स हैं वो ये फील कर सकें कि वो एक ही कंट्री में रह रहे हैं। अब अगर हम Article 301 के बारे में बात करें कि ये कहता क्या है, तो इससे पहले इसका जो बैकग्राउंड है कि कैसे इसे हमारे इंडियन constitution में इंसर्ट किया गया, ये डिस्कस करेंगे, पूरा इसको हम एनालाइज करेंगे। तो जो Article 301 है, जब इसको ना ड्राफ्ट किया जा रहा था उस टाइम पर जो हमारे इंडियन constitution मेकर थे उनके पास दो तरह के मॉडल थे, एक था अमेरिकन मॉडल और दूसरा था ऑस्ट्रेलियन मॉडल। तो जो हमारे इंडियन constitution मेकर थे उन्होंने ऑस्ट्रेलियन मॉडल को एक्सेप्ट किया विद टू चेंजेस, यानी कि पूरा का पूरा जो ऑस्ट्रेलियन मॉडल है उसको एक्सेप्ट नहीं किया, उस, उसमें दो बदलाव के साथ Article 301 में उसको इनकॉर्पोरेट किया। पहला डिफरेंस तो यही है कि जो आपका ऑस्ट्रेलियन constitution में सेक्शन 92 दिया गया है वहाँ पर एक वर्ड यूज़ हुआ है जो कि है एक्सक्लूसिव, बट ये सेम वर्ड हमारे इंडियन constitution के Article 301 में यूज़ नहीं किया गया है, जिसका मतलब है कि जो freedom of trade, commerce और इंटरकोर्स है ये इंडिया में एक्सक्लूसिव नहीं है। दूसरा पॉइंट ऑफ डिफरेंस ये है कि Article 301 के तहत freedom of trade, commerce and intercourse interstate और इंट्रास्टेट दोनों के संबंध में दिया गया है, बट सेम चीज़ ऑस्ट्रेलियन constitution में नहीं दी गई है। तो इन दो बदलावों के साथ ऑस्ट्रेलियन मॉडल को एक्सेप्ट करते हुए इंडियन constitution मेकर ने हमारे इंडियन constitution के पार्ट 13 में Article 301 को इनकॉर्पोरेट किया। अब अगर हम बात करें कि Article 301 कहता क्या है, तो Article 301 ये कहता है कि सब्जेक्ट टू द प्रोविजंस, कौन कौन से प्रोविजंस Article 302 से लेकर 305 तक जो दिए गए हैं, इन प्रोविजंस के सब्जेक्ट में रहते हुए जो ट्रेड है, कॉमर्स है, इंटरकोर्स है, ये पूरे इंडियन टेरिटरी में बिल्कुल फ्री है।
बिल्कुल फ्री होगा। ये कहता है Article 301। यहाँ पर ट्रेड का मतलब है बाइंग और selling of goods excluding manufacturing process. Commerce का मतलब है सभी तरह के ट्रांसपोर्टेशन, चाहे वो लैंड से हो रहे हों, एयर से हो रहे हों, वाटर से हो रहे हों। थर्डली जो Intercourse है उसका मतलब है movement of goods from one place to another place. अब यहाँ पर Article 301 में जिस ट्रेड की बात की गई है कि ये भाई बिल्कुल फ्री है, उसमें इलीगल एक्टिविटीज़ इंक्लूडेड नहीं है कि भाई अगर यहाँ पर freedom of trade commerce and intercourse दे दिया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी इलीगल एक्टिविटी जो कि क्रिमिनल नेचर की है वो इस प्रोविज़न की आड़ में परफॉर्म की जा रही है। यानी कि in the case of state of Bombay versus R M D Chamarbagwala 1957 के केस में ये हेल्ड किया गया कि कोई भी एक्टिविटीज़ जो कि क्रिमिनल नेचर की हैं, जो कि अनडिज़ायरेबल हैं, उनको Article 301 के तहत प्रोटेक्शन नहीं मिला हुआ है। For example lottery, gambling, trafficking of women and child, hiring of gundas और टेररिस्ट एक्सेट्रा। अब यहाँ पर जैसे कि Article 301 के तहत हमें freedom of trade, commerce and intercourse दिया गया है, जो कि throughout the Indian territory exercise किया जा सकता है। तो यहाँ पर इस चीज़ के संबंध में कुछ केसेस हैं, जैसे कि state of Mysore versus H Sanjeeva 1967। इस केस में हुआ ये कि गवर्नमेंट ने मैसूर फॉरेस्ट एक्ट 1903 के तहत between sunrise and sunset movement of forest produce क्या कर दिया था, बैन कर दिया था। तो मामला कोर्ट में गया और ये सवाल उठा कि क्या ये जो बैन लगाया गया है ये Article 301 ऑफ indian constitution का वायलेशन है। तो इस केस में SupremeCourt ने ये जजमेंट दिया कि जो ये लॉ है ये वॉइड है, क्योंकि ये जो लॉ है ये रिस्ट्रिक्टिव है, रेगुलेटरी नहीं है, और ये freedom of trade commerce and intercourse जो हमें Article 301 के तहत प्रोवाइड किया गया है उसका वायलेटिव है। तो इस तरह से in Indian territory as per Article 301 trade, commerce and intercourse बिल्कुल फ्री होगा। लेकिन इस राइट के ऊपर Article 302 से लेकर 305 तक जो प्रोविजन दिए गए हैं उनके अधीन क्या किया जा सकता है, रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं। तो सबसे पहले जो Article 302 है इसके तहत पार्लियामेंट को एम्पावर किया गया है कि जो पार्लियामेंट है वो क्या कर सकती है, freedom of trade, commerce and intercourse के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है अगर रिस्ट्रिक्शंस लगाना पब्लिक इंटरेस्ट में है। बट रिस्ट्रिक्शंस लगाते समय Article 303 में जो कहा गया है उसको पार्लियामेंट ध्यान में रखेगी, यानी कि जो पार्लियामेंट है वो किन्हीं डिफरेंट स्टेट के बीच डिस्क्रिमिनेशन करके या फिर किसी पर्टिकुलर स्टेट को फेवर करके क्या नहीं कर सकती है, रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज नहीं कर सकती है freedom of trade, commerce and intercourse के ऊपर। तो ये बात आपकी Article 303 में कही गई है, यानी कि जो पार्लियामेंट की पावर है रिस्ट्रिक्शंस लगाने की अंडर Article 302, इस पावर को Article 303 के तहत क्या किया गया है, लिमिटेड किया गया है। इसके अलावा Article 304 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्टेट को पावर दी गई है। क्या पावर दी गई है? पहली चीज़ तो ये कि जो स्टेट है वो अगर किसी अदर स्टेट से या फिर किसी यूनियन टेरिटरी से क्या कर रही है, गुड्स वगैरह इंपोर्ट कर रही है या फिर उनके गुड्स उस स्टेट में ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, तो तब वो जो स्टेट है वो उन गुड्स के ऊपर सिमिलर टैक्स क्या करेगी, इम्पोज करेगी। ऐसा नहीं करेगी कि भाई खुद के जो गुड्स है उनके ऊपर कम टैक्स लगा रही है, जो बाहर स्टेट से आ रहे हैं उनके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगा रही है, मतलब इस तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी। यानी कि स्टेट को यहाँ पर टैक्स लगाने की पावर दी गई है। दूसरी पावर स्टेट को दी गई है कि जो freedom of trade, commerce and intercourse है उसके ऊपर स्टेट क्या कर सकती है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इंपोज कर सकती है, वो भी तब जब ऐसा करना इन द पब्लिक इंटरेस्ट हो। और इस चीज़ के संबंध में अगर स्टेट ने कोई लॉ वगैरह बनाया है, कोई बिल वगैरह बनाया है या फिर कोई अमेंडमेंट वगैरह किया है, तो उसको स्टेट लेजिस्लेचर में तब तक पास नहीं किया जाएगा जब तक कि उसके ऊपर प्रायर अप्रूवल नहीं मिल जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का। तो यहाँ पर जो Article 302 के तहत पार्लियामेंट क्या कर रही है, freedom of trade and commerce के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा रही है, वो भी तब जब ऐसा करना पब्लिक इंटरेस्ट में है। तो वो जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो रीजनेबल नहीं है, बट Article 304 के तहत जो स्टेट क्या कर रही है, रिस्ट्रिक्शंस लगा रही हैं, उनका रीजनेबल होना ज़रूरी है। तो ये डिफरेंस है आपका Article 302 और Article 304 के तहत जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं। और ये बात आपकी automobile transport limited versus state of Rajasthan 1962 के केस में हेल्ड हो रखी है। नेक्स्ट आर्टिकल है Article 305। ये क्या कहता है? ये ये कहता है कि Article 301 में और Article 303 में जो प्रोविज़न अभी हमने डिस्कस किए हैं वो उन लॉज के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं डालेंगे जब तक कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो कुछ और डायरेक्ट नहीं करते, तब तक वो प्रावधान, वो प्रोविज़न उन लॉज के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं डालेंगे जो कि स्टेट की मोनोपोली से संबंधित हैं। यानी कि जो ऑलरेडी फ्रेम्ड लॉज हैं या जो लॉज बनाए जा रहे हैं फॉर दिस स्टेट मोनोपोली, उनको Article 305 के करता है, सेव करता है। नेक्स्ट आर्टिकल है Article 306 जो कि रिपील्ड है। और Article 307 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर उस अथॉरिटी के अपॉइंटमेंट के बारे में बात की गई है जो कि Article 301 से लेकर 304 में जो पर्पसेस वगैरह दिए गए हैं उनको अचीव करने के लिए बाय दी पार्लियामेंट क्या की जाएगी, अपॉइंट की जाएगी। यानी कि पार्लियामेंट उस अथॉरिटी को अपॉइंट करेगा अंडर Article 307 और उनको वो सारी ड्यूटी, पावर वगैरह देगा जो कि पार्लियामेंट को लगती हैं कि भाई ये पावर्स और ड्यूटीज़ इस अथॉरिटी को देनी चाहिए, जिससे कि भाई Article 301 से लेकर 304 तक जो पर्पसेस दिए गए हैं वो अचीव हो सके। नेक्स्टली अगर हम बात करें Article 301 and Article 19(1)(g) of Indian constitution में क्या डिफरेंस है, तो पहला डिफरेंस तो यही है कि ये जो Article 301 है ये इंडियन constitution के पार्ट 13 में दिया गया है, जबकि Article 19(1)(g) Indian constitution के पार्ट थर्ड में दिया गया है। Article 301 जो है ये बात करता है freedom of trade, commerce and intercourse की, जो कि throughout the Indian territory exercise किया जा सकता है। वहीं Article 19(1)(g) occupation, trade और बिजनेस की प्रैक्टिस के फ्रीडम के बारे में बात करता है। Article 301 जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, Article 19(1)(g) fundamental right है। जो आपके राइट दिए गए हैं Article 301 में, ये कोई भी पर्सन क्या कर सकता है, क्लेम कर सकता है। और जो Article 19(1)(g) में दिए गए हैं फंडामेंटल राइट्स, ये सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को ही अवेलेबल हैं। और जो आपका Article 301 में प्रावधान किया गया है कि जो ट्रेड है, Commerce है, Intercourse है, वो throughout the Indian territory क्या होगा, फ्री होगा। तो इस राइट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हम किन प्रावधान के तहत लगाते हैं, तो जो आपके Article 302 से लेकर 305 तक दिए गए हैं इंडियन constitution में, ये ही क्या है, रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं Article 301 के ऊपर। वहीं Article 19(1)(g) के ऊपर किस प्रावधान के तहत जो स्टेट है वो रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है, तो जो Article 19 का क्लोज 6 है वहाँ पर जो ग्राउंड्स बताए गए हैं उन्हीं ग्राउंड्स के आधार पर Article 19(1)(g) के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं। हालांकि कुछ पॉइंट ऑफ डिफरेंस है Article 301 एंड Article 19(1)(g) में।
बट इनको कुछ एस्पेक्ट्स में क्या कहा जा सकता है कि ये इंटर रिलेटेड हैं, एक दूसरे के सप्लीमेंट्री हैं और सेम ही ऑब्जेक्ट ये क्या कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। इसके अलावा state of Bombay versus R M D Chamar Bhogwala 1957 के केस में SupremeCourt ने ये ऑब्जर्व किया कि जो Article 301 है एंड Article 19(1)(g) है, ये two facets of same thing है, यानी कि ये freedom of trade के दो अलग-अलग पहलू हैं। जहां Article 19(1)(g) जो है ये ट्रेड बिजनेस के संबंध में जो राइट है उसको एक इंडिविजुअल राइट के रूप में देखता है, वहीं आपका Article 301 जो है वो एज अ होल हमें दिया गया है, यानी कि कोई भी पर्सन Article 301 के तहत जो freedom of trade and commerce दिया गया है उसको क्या कर सकता है, क्लेम कर सकता है। तो इस तरह से जो Article 19(1)(g) है इसका स्कोप नैरो है और जो Article 301 है इसका स्कोप वाइडर है। तो इस तरह से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जो हमारा देश है ये one of the major economies है इन द वर्ल्ड, और इसीलिए ये इम्पोर्टेंट है कि जो ट्रेड है, Commerce है, Intercourse है, उसको रेगुलेट करने के लिए कुछ प्रोविजंस होने चाहिए और प्रोविजंस दिए भी गए हैं हमारे indian constitution में। Article 301 के तहत freedom of trade, commerce and intercourse का राइट दिया गया है, बट ये जो राइट है ये एब्सोल्यूट राइट नहीं है। इस राइट को कुछ रेस्ट्रिक्शंस के अधीन रहते हुए ही एक्सरसाइज किया जा सकता है और जो रेस्ट्रिक्शंस हैं वो लगाए जा सकते हैं Article 302 से लेकर 305 में जो प्रोविज़न दिए गए हैं उनके अकॉर्डिंग। और रेस्ट्रिक्शंस इसलिए लगाए गए हैं इस राइट के ऊपर इन प्रावधान के तहत जिससे कि ये इंश्योर किया जा सके कि जो Article 301 है इसको लीगली एक्सरसाइज किया जा रहा है, ना कि illegally. So guys, it's all about freedom of trade, commerce and intercourse. आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।